Hello welcome dear students and dear friends, मैं हूं भरत कुमार और आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है me and my YouTube classes के अंतर्गत। यस, uh, वैसे आप सभी को पता होगा आपका टाइम टेबल अलॉट है, टाइम टू टाइम अपनी यहाँ पर आपके कॉलेज के लिए क्लासेज होती हैं। Uh, कल अपने बी एस टी सी की वजह से आपकी जो क्लास थी फ्राइडे की वो नहीं हो पाई, बट आज थोड़ा लेट हुआ, फिर भी आपके टाइम के अकॉर्डिंग यानी जो टाइम शेड्यूल किया है उस अकॉर्डिंग आपका फर्स्ट ईयर की फर्स्ट सेमेस्टर की जो क्लास है वो लाइव हो चुकी है। तो आज हम जो देखने वाले हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जैसा कि आपने थंबनेल में भी और जस्ट देख भी लिया होगा, थोड़ा सा फ्लैश दिख रहा है, बिल्कुल हम प्रयास करेंगे कि ये चीज़ आपको थोड़ा कवर करवा दिया जाए, क्योंकि नाइट क्लासेज होती है देन लाइटिंग की वजह से कहीं पे फ्लैश रहता भी है। तो एक बार आप सभी से मोस्ट ऑफ वेलकम करना चाहूँगा और ये बताना चाहूँगा कि ये जो क्लासेज है आपके लाइव लग रही हैं और आपका एक फर्स्ट यूनिट पूरा हो चुका, तो अब जल्द आपका टेस्ट लिया जाएगा और उसके लिए आपको टेस्ट दिया जाए, मतलब क्वेश्चंस आपके सामने लाइव बताए जाएंगे नेक्स्ट क्लास में, और उस टेस्ट को किस प्रकार से देना है वो भी आपको बताया जाएगा। तो बात करते हैं लोक कल्याणकारी राज्य, इसका मतलब क्या होता है? लोक कल्याणकारी राज्य इसका मतलब क्या होता है? आप सभी मुझे पहले इसका मतलब बताइए, क्योंकि ये जो अपना चैप्टर है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये अपने एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए लोक कल्याणकारी, वैसे मैंने डेफिनेशन भी लिख दी है, बट अगर आप देखें तो यहाँ पर सिंपली अर्थ आता है लोक कल्याण। लोक मतलब लोग, कल्याण लोगों का कल्याण करने के उद्देश्य से जिस राज्य का होना पाया जाता है तो वह लोक कल्याणकारी राज्य कहलाता है। लोक कल्याण का मतलब वेलफेयर, वेलफेयर यानी अच्छा करना। द वेलफेयर स्टेट, लोक कल्याणकारी इज अ वेलफेयर स्टेट है, क्योंकि वेल यानी अच्छा करने का कार्य उसको होता है। तो यहाँ पर सिंपली अर्थ में बताएं तो लोक कल्याणकारी कार्य का अर्थ है लोक के कल्याण को अपना उत्तरदायित्व समझे, उत्तरदायित्व समझकर कार्य करे। ऐसा राज्य क्या होता है? लोक कल्याणकारी राज्य होता है। क्या होता है? लोक कल्याणकारी राज्य होता है। तो सिंपल मीन्स है, लोक कल्याणकारी का मीन्स हो गया ऐसा राज्य जो लोक हित में लोगों के अकॉर्डिंग कार्य करे, वो लोक कल्याणकारी राज्य होता है। तो एक डेफिनेशन है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, आपको थोड़ा दिख रहा होगा, ये परिभाषा लिखा हुआ, क्या लिखा हुआ है, ये आपके सामने परिभाषा लिखा हुआ है। और ये परिभाषा 1918 में इंसाइक्लोपीडिया ऑफ सोशल साइंस के द्वारा दी गई थी आ, कि भाई वेलफेयर स्टेट क्या होता है। तो देखिए, लोक कल्याणकारी राज्य से तात्पर्य एक ऐसे राज्य से है जो अपने सभी नागरिकों अपने सभी नागरिकों को न्यूनतम जीवन स्तर प्रदान करता प्रदान करना अपना उत्तरदायित्व समझता है। यानी एक ऐसा राज्य जो अपने नागरिकों के लिए कार्य करता है और वो समझता है राज्य कि ये मेरा उत्तरदायित्व है। तो क्योंकि पहले के समय काफ़ी स्तर पर देखा होगा राज्य हैं वो लोगों के अकॉर्डिंग या उससे उम्मीद से परे कार्य करते हैं, लेकिन एज ए प्रेजेंट टाइम बात करें डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट देखें तो ज़्यादातर राज्य है वो लोक कल्याणकारी राज्य। क्या है? लोक कल्याणकारी, यानी ऐसे राज्य जिनका उद्देश्य, जिनका कर्तव्य होता है लोगों के कल्याण करना, लोगों का न्यूनतम स्तर, यानी लोगों को जहां तक संभव हो बेसिक मूलभूत सुविधाएं प्रदान करना, रोटी कपड़ा मकान हो, इस तरह से बेसिक सुविधा प्रदान कर लोगों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाना, इसको कहते हैं लोक कल्याणकारी कार्य। ठीक है, अब यहाँ तक तो मैंने आपको डेफिनेशन भी बता दी है। अब सीधा सा आपको ले चलता हूँ कि भाई लोक कल्याणकारी राज्य के बारे में आप जान तो गए, ये कैसा राज्य है जो लोक हित में कार्य करता है, उसका उत्तरदायित्व तो उसका कार्य ही होता है लोगों के हित में का, अपने समय समय पर कार्य करना। लेकिन लोक कल्याणकारी जो राज्य हैं, अब इसके लक्षण क्या है? लक्षण, क्योंकि अगर आप इसको समझते हैं ना, देन अब आपको इसके लक्षण के बारे में भी इजीली समझ में आ जाएगा। तो बात करते हैं कि भाई लोक कल्याणकारी राज्य के लक्षण क्या होते हैं। लक्षण का मतलब होता है कि जैसे आपने किसी के बारे में समझ लिया कि फलाना व्यक्ति ऐसा है, ये वैसा है, यानी उसके बारे में आप जानते हो, किसी के बारे में जानते हो, तो फिर इसके बारे में आप उसके लक्षण भी बता सकते हो, मतलब थोड़ा बहुत कहते हैं लक्षण। तो यही हम बात करें कि लोक कल्याणकारी जो राज्य हैं उस राज्य की एक नेचर किस तरह का होता है, नेचर, करेक्टरशिप, ये दोनों मिल जाती है। यानी किसी के लक्षण को अगर देखना है तो मीन्स यहाँ पर है कि उसकी विशेषताओं को, उसके करेक्टर को हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं अब जस्ट लोक कल्याणकारी राज्य के लक्षण के बारे में। ओके, तो हम कैटेगराइज वाइज थोड़ा देखेंगे, अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे ताकि एग्जाम में आपका एक भी प्रश्न है वो आउट ऑफ सिलेबस ना हो, मतलब कोई प्रश्न बाहर ना जाए। इसी को ध्यान में रखकर आपको ये प्रश्न है वो करवाए जाने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा ताकि डिटेल से आपको समझ में आ जाए। ओके, तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि लोक कल्याणकारी राज्यों पर आर्थिक सुरक्षा की व्यवस्था। सबसे पहला आर्थिक सुरक्षा की व्यवस्था है। एक राज्य जो होता है ना, अगर आपको पता है, एक राज्य का जो जरूरी काम होता है वह लोगों के हित को ध्यान में रखना है, लोक हित में कार्य करना है। तो दैट इज द मीन्स, यही पॉइंट है कि इस तरह से राज्य, एक लोक कल्याणकारी जो राज्य होता है वह आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक स्तर पर अलग-अलग प्रकार की कार्य करता है ताकि वहाँ के लोगों का क्या हो, कल्याण हो जाए। तो अब इसी को ध्यान में रखें तो लोक कल्याणकारी राज्य आर्थिक सुरक्षा के लिए क्या करता है, लोक कल्याणकारी राज्य आर्थिक सुरक्षा के लिए क्या कार्य करता है वो आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहला है आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना, यानी सबसे पहला जरूरत है कि आर्थिक स्तर पर का मतलब क्या होता है, आर्थिक स्तर पर कि भाई भूखा ना मरे ऐसी व्यवस्था करना, रोजगार देना, आ, उसके जीवन यापन के लिए उसके उपलब्ध कार्य करवाना, या उसको बेरोजगारी ना होकर कुछ ना कुछ रोजगार मिल जाए, रोटी कपड़ा मकान जितना उसका जीवन यापन मजदूरी मिल जाए। तो इस प्रकार के जो कार्य होते हैं वो आर्थिक सुरक्षा के अंदर आते हैं, यानी इकोनॉमी लेवल में राज्य क्या कार्य करता है। तो देखिए पहला यहाँ पर पॉइंट बताएँ तो सभी व्यक्तियों को रोजगार देगा, सभी व्यक्तियों को रोजगार। सबसे पहला तो ये होगा ना, आर्थिक रूप में कोई भी राज्य मजबूत तब होगा जब उस राज्य में रहने वाले लोगों को रोजगार मिले, क्योंकि काम धंधा नहीं मिलेगा तो बेरोजगारी होगी और वो वहाँ पे राज्य के लोग हैं वह एक दूसरे की गुलामी, गिरफ्त या या कहते हैं गरीबी में जीवन यापन करेंगे। तो फिर वहाँ पे लोगों को आर्थिक सुरक्षा कहाँ मिलेगी, वो तो किसी की मजबूरी में किसी के अंडर में काम करेंगे। तो इस वजह से यहाँ पर देखा जाए तो आर्थिक सुरक्षा की व्यवस्था के अंतर्गत राज्य पहला क्या करता है, अपने अंदर रहने, राज्य में रहने वाले सभी व्यक्तियों को रोजगार प्रदान करेगा ताकि वे अपनी मूलभूत सुविधाएँ, रोटी कपड़ा मकान या शिक्षा आज के समय इंपॉर्टेंट है, तो ये उपलब्ध हो पाए। दूसरा है न्यूनतम जीवन स्तर की गारंटी प्रदान करना। न्यूनतम, न्यूनतम जीवन स्तर की गारंटी प्रदान करना। न्यूनतम जीवन स्तर का मतलब होता है बेसिक, कम से कम। ऐसा है कि हाई प्रोफाइल कोई वीआईपी तो हो नहीं सकता, लेकिन राज्य ये जरूर करेगा कि लोगों को अपना जीवन जीने के लिए न्यूनतम स्तर पर जो चीज़ की जरूरत होती है वह चीज़ तो उपलब्ध करवाएगा। अगर पॉपुलेशन ज़्यादा है तो राज्य को काम ज़्यादा करना पड़ता है, लेकिन एक राज्य जिसका नेचर है लोगों का कल्याण करना, तो भले कितनी पॉपुलेशन हो जाए लेकिन कम से कम वो बेसिक सुविधा तो देगा ही देगा। जैसे रोटी कपड़ा मकान अभी जस्ट मैंने बताया, ये व्यक्ति की मूलभूत आवश्यकता है जिसके बिना व्यक्ति सर्वाइव नहीं कर सकता। तो यहाँ पर क्या कहा है, न्यूनतम जीवन स्तर की गारंटी प्रदान करना। आपको जैसे पता होगा ना, यहाँ पर अपने गाँव में फैमिली रोजगार चल रहा है कि जो महिलाएं हैं वो आ, सरकार की ओर से सौ दिन डेढ़ सौ दिन का कार्य होता है, वो करने के दौरान वो फैमिली पे जाती है। तो अब वो जो काम करती है ना, वो सरकार के लिए न के बराबर है, कोई कार्य सरकार के लिए है ही नहीं यूजफुल, बट फिर भी उनको वो कार्य करवा दिया जा रहा है। क्यों? क्योंकि उनको सौ, डेढ़ सौ या एक सौ पच्चीस दिन रोजगार की गारंटी दी गई है कि अगर आपको इस राज्य में रहते हुए रोजगार नहीं मिल रहा है तो राज्य की ओर से बेसिक रूप में जितना होना चाहिए उतना तो रोजगार आपको दिया जाएगा। तो इस तरह से एक राज्य है, एक लोक कल्याणकारी राज्य है, वह अपने लोगों को न्यूनतम जीवन स्तर जीने की गारंटी प्रदान करता है। ओके, बात करें आर्थिक सुरक्षा के रूप में लोक कल्याणकारी राज्य की और आ, मतलब किस तरह के लक्षण प्रकट होते हैं, तो नेक्स्ट अधिकतम समानता की स्थापना। अधिकतम समानता की स्थापना, ये चीज तो आपको पता होगी कि हाथों की जो पांच उंगलियां वो देखो बराबर नहीं होती है, नहीं होती है ना। तो किसी भी राज्य में पूरी तरह से टोटली इक्वलिटी नहीं होती है। कुछ लोग पैदाइशी वेल माइंडेड होते हैं, कुछ है वो कमज़ोर होते हैं, कुछ शरीर में मजबूत होते हैं, कुछ कमज़ोर होते हैं, कुछ इकोनॉमी लेवल में अच्छे होते हैं, कुछ डाउन होते हैं। यानी समाज में हर अलग अलग प्रकार की विभिन्नता होती है। देन समाज में सभी को एक जैसा तो नहीं बनाया जा सकता, इक्वलिटी तो ला सकते हैं, हंड्रेड परसेंट नहीं ला सकती, बट अब यहाँ पर क्या है, अधिकतम समानता की स्थापना की जाएगी। यानी राज्य अपनी ओर से भेदभाव को बढ़ावा नहीं देगा, राज्य अपनी ओर से अमीरी गरीबी के बीच में बढ़ावा नहीं देगा। जैसे मान लीजिए राज्य की ओर से नौकरी दी जा रही है, जैसे टीचर की भर्ती है या और कोई वैकेंसी निकल रही है, तो वहाँ पर ऐसा नहीं है कि राज्य कैटेगरी वाइज कि भाई एस सी एस टी को कम पेमेंट देगा, ओबीसी को कम देगा या जनरल को ज़्यादा देगा, नहीं। ये तो राज्य की ओर से ये जो भेदभाव है ना, असमानता, उसको ठीक करने का कार्य किया जाएगा। क्योंकि राज्य समझता है कि अगर मेरे लोगों का कल्याण होगा तो मेरा कल्याण होगा। तो एक राज्य हमेशा प्रयास करता है कि उनके लोगों के मध्य जितनी भी तरह की असमानता है वो धीरे धीरे कम हो जाए, क्योंकि जहां पर भेदभाव असमानताएं मौजूद नहीं है, यानी जहां पर भेदभाव नहीं है, असमानता नहीं है, तो वो राज्य उन्नति करता है। तो लोक कल्याणकारी राज्य क्या चाहेगा, अपनी उन्नति चाहेगा। परिवार के अंदर पिताजी क्या चाहते हैं, बच्चों का कल्याण हो। जस्ट लाइक यहाँ पर भी है, राज्य भी यही चाहता है कि मेरे अंदर रहने वाले नागरिकों का उच्चतम विकास हो, इसलिए वो समानता को दूर करना चाहेगा। तो अभी मैंने क्या समझाया कि लोक कल्याणकारी राज्य के लक्षण के रूप में पहला आर्थिक सुरक्षा की व्यवस्था करता है एक राज्य। अब बात करते हैं दूसरी, दूसरा जो इंपॉर्टेंट मैंने बताया, ये इसके पॉइंट थे जो मैंने आपको बताए। अब दूसरा जो मेन पॉइंट है वो देखिए, और साथ साथ में लिखते जाइएगा क्योंकि नोट्स हैं इस तरह से। आज के एक्चुअल में ये क्लास थोड़ी लेट शुरू हुई, जो टाइम के अकॉर्डिंग होना चाहिए था नहीं हुआ, इस वजह से काफ़ी स्टूडेंट ने ये सोचा कि शायद आज क्लास लगेगी नहीं, क्योंकि कल भी क्लास नहीं लगी थी, टाइम था आपका क्लास का, बट मैंने क्लास को किसी कारण से पोस्टपोन कर दिया था, इसलिए आ, क्लास लेने की क्वांटिटी यहाँ पर कम है। बट जो लाइव जुड़े ना उसका एक काम होना चाहिए कि सर जो पढ़ा रहे हैं उसको नोट कर दे, ठीक है। आर्थिक सुरक्षा की बात होगी, एक राज्य लोक कल्याणकारी राज्य आर्थिक सुरक्षा के दौर पर किस प्रकार की प्रकृति लक्षण रहते हुए कार्य करता है। दूसरा राजनीतिक सुरक्षा, राजनीतिक सुरक्षा की व्यवस्था। देखिए राजनीतिक सुरक्षा की व्यवस्था को अगर देखा जाए तो राजनीतिक सुरक्षा का मतलब होता है राजनीति स्तर पर। राजनीति स्तर पर क्या होता है, जैसे राज्य की गतिविधियों में भाग लेने का अधिकार, यहाँ पर जैसे इलेक्शन में लड़ने का है, वोट देने का है, सरकार की आलोचना करने का है, तो ये सभी जो अधिकार, ये सभी व्यवस्था है अगर लोगों को मिलती है, इसका मतलब है वहाँ पर लोगों को राजनीतिक व्यवस्थाएं प्रदान होती है। राजनीतिक अधिकार का मतलब होता है वोट देने का, इलेक्शन लड़ने का, या चुनाव में भागीदार होने का, या सरकार की आलोचना करने का जो आपके पास जो हक होता है ना, वो राजनीतिक अधिकार कहलाता है। तो अब राज्य यहाँ पर बात करें कि लोक कल्याणकारी तौर पर अपने लक्षण के रूप में राजनीतिक सुरक्षा के रूप में क्या करेगा, तो देखो इनके भी मैं कुछ एक पॉइंट आपको नोट करवा देता हूँ जो साथ साथ में नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्लास है वो आउट ऑफ द टाइम चल रही है, मतलब टाइम था उस अकॉर्डिंग नहीं हुई, थोड़ा लेट हो गई, इस वजह से ये क्लास जो लाइव है ना वो बस एंजॉय कीजिए और नोट कीजिए, क्योंकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, प्लीज कभी भी वो क्लास आपके टाइम पर होगी, कभी कभार लेट हो जाती है वो आगे पीछे होगी, लेकिन क्लास होगी, तो ये ध्यान रखिएगा। आपका फ़र्स्ट सेमेस्टर और फ़र्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम आपके पता है दिसंबर में होंगे, तो तब तक आपको पॉलिटिकल को एकदम सॉलिड बना देना है। और यहाँ से अगर आप रेगुलर क्लास ले रहे हैं देन रिकॉर्डेड है, लाइव रिजल्ट कल देख लीजिएगा कि यहाँ का इस मी एंड माई यूट्यूब का अपना प्लेटफॉर्म क्या था। कहने का मतलब me and my YouTube class के अंतर्गत जो स्टूडेंट पढ़ा है ना उसने काफ़ी अच्छा स्कोर किया। इसका एग्जाम्पल आपको कल लाइव क्लास में मिल जाएगा, लाइव मीटअप है कल, ओके, कल स्पेशल क्लास होती है। तो राजनीतिक रूप में देखें लोकतंत्रीय शासन, लोकतंत्रीय शासन, लोकतंत्र का मतलब होता है कि एक राज्य ये प्रयास करेगा कि अपने राज्य में कैसा सिस्टम बनाए, लोकतंत्र वाला सिस्टम बनाए, क्योंकि आज की एक कंडीशन फिक्स है कि किसी भी राज्य में अगर राजा का शासन है, तानाशाह का शासन है या लोकतंत्र का शासन है, तो सफल कौन सा शासन होगा, लोकतंत्र होगा। तो कोई भी राज्य जो ये सोचता है कि मैं लोक कल्याणकारी तौर पर कार्य करूं, तो उसे अपने नागरिकों के लिए कैसा सिस्टम बनाना होगा, लोकतंत्र। एक ऐसा सिस्टम क्रिएट करना होगा जिसमें लोगों के द्वारा सुनी हुई व्यवस्था हो और वो लोगों के लिए काम करे, ये प्रयास होगा तभी वहां पर राजनीतिक सुरक्षा प्राप्त होगी। अन्यथा राजा के शासन में राजा मौज करते, तानाशाही के शासन में तानाशाही मौज करते हैं, लोगों का कल्याण नहीं होता है। तो लोक कल्याणकारी तो यही चाहेगा कि लोकतंत्र आ जाए, ओके।
बात करते हैं दूसरा जो जरूरी पॉइंट है वो है नागरिक स्वतंत्रता। नागरिक स्वतंत्रताएं का मतलब एक राज्य के अंदर रहने वाले नागरिकों को आवश्यक रूप में क्या-क्या सुविधाएं प्राप्त होनी चाहिए। नागरिक सुरक्षा के रूप में जैसे मान लीजिए एक राज्य के अंतर्गत तो रह रहा है, उसे क्या अधिकार होना चाहिए, उसे क्या सूट होनी चाहिए, उसे किस तरह के राज्य की गतिविधियों में भाग लेने का अधिकार होना चाहिए, क्या उसे वोट देने का अधिकार है, क्या उसे उस राज्य की ओर से जो भी सुविधाएं मिल रही है वो उसे प्राप्त हो रही है कि नहीं हो रही है। तो ये सभी जो स्वतंत्रताएं होती है वो राजनीतिक स्वतंत्रता है, मतलब नागरिक स्वतंत्रता होती है। नागरिक स्वतंत्रता वापस समझ लीजिए, एक नागरिक जो जिस राज्य में रह रहा है उस राज्य की ओर से जो सुविधाएं दी जा रही हैं वो एक व्यक्ति को प्राप्त होती है या नहीं। तो राज्य की ओर से दी जाने वाली सुविधाएं हर नागरिक को बराबर हक होता है, और वहां पर अगर सुविधाएं नहीं मिलती है तो वो नागरिक असुविधाएं कहलाती है। लेकिन अगर कोई राज्य लोगों अपने नागरिकों को पूरी तरह से नागरिक स्वतंत्रता देता है, देन इस वजह से क्या होगा कि राजनीतिक अधिकार मिलेगा। मान लीजिए जैसे यहाँ पर कुछ एक आपको बताएं तो नागरिक स्वतंत्रता का मतलब होता है, जैसे मैं मान लीजिए राजस्थान में रह रहा हूँ तो मुझे बोलने की आज़ादी होनी चाहिए, मुझे निवास करने की आज़ादी होनी चाहिए, मुझे सम्मेलन की आज़ादी होनी चाहिए, मुझे मुझे विचार और मेरे जो विचार है उसको प्रकट करने की आज़ादी होनी चाहिए। तब यही जो अधिकार है, यही स्वतंत्रता है, उसी बदौलत हमें राजनीतिक स्वतंत्रता मिलेगी, हमें इलेक्शन लड़ने का अधिकार मिलेगा, वोट देने का अधिकार मिलेगा। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो एक राज्य लोक कल्याणकारी राज्य का लक्षण क्या होता है कि आर्थिक सुरक्षा प्रदान करेगा, राजनीतिक सुरक्षा प्रदान करेगा। और इसी के अलावा नेक्स्ट अगर तीसरा पॉइंट आपको समझाऊं जो जरूरी है वो समझिए। तीसरा पॉइंट है, एक राज्य हमेशा प्रयास करेगा अच्छा करने का, तो इसी अकॉर्डिंग वो एक और व्यवस्था करता है, सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था। सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था। सामाजिक सुरक्षा का मतलब होता है कि कोई व्यक्ति अगर समाज में रह रहा है तो समाज में रहते हुए उसे क्या सुरक्षा एक राज्य के द्वारा दी जा रही है। जैसे एक काफ़ी पहले टाइम देखा होगा कि जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर, धर्म के आधार पर, वर्ग के आधार पर, व्यवसाय के आधार पर, हर आधार पर असमानताएं थी। तो अमीरी गरीब, ऊंच नीच, बहुत सारा भेदभाव था। इस वजह से समाज में कोई भी व्यक्ति सम्मानपूर्वक जीवन यापन नहीं कर पाता था, क्योंकि बहुत सारी असमानताएं थी। लेकिन वर्तमान कंडीशन में देखा जाए तो हर राज्य लोक कल्याणकारी प्रकृति अपनाता है, ऐसा ही लक्षण होता है। तो इसी अकॉर्डिंग एक लोक कल्याणकारी राज्य का लक्षण होगा कि अपने समाज में, अपने राज्य में जो भी लोग रह रहे हैं उनको सामाजिक सुरक्षा प्रदान करेगा। सामाजिक सुरक्षा का मतलब बिना भेदभाव के, बिना भेदभाव के एनवायरनमेंट उपलब्ध करवाना। जैसे अगर मैं बात करूं तो सामाजिक सुरक्षा के अंदर होता है रंग, भेद, लिंग, किसी भी आधार पर असमानता ना हो, क्या ना हो, असमानता ना हो। तो इसलिए लिख लीजिए, भेदभाव निषेध व्यवस्था। भेदभाव किस आधार पर होता है? जैसे रंग हो गया, जाति हो गया, वर्ग हो गया, धर्म हो गया, या और विभिन्न आधार पर क्या होती है, असमानताएं होती है। तो इस असमानताओं को समाप्त करने के लिए कार्य करेगा ऐसा राज्य क्या होता है, सामाजिक सुरक्षा प्रदान करता है। जैसे आपने देखा होगा एज ए प्रेजेंट टाइम में, जैसे कुछ आ, समाज में पिछड़े हुए लोग हैं तो राज्य के द्वारा उन्हें सुरक्षा प्रदान की जाती है, आर्थिक सहायता दी जाती है। इसके अलावा समाज में बराबरी लाने की यहाँ तक तो उन्हें आरक्षण भी प्रदान किया जाता है। तो ये सब चीज़ें क्यों होती है? ये सब चीज़ें इसलिए होती है कि समाज में लोगों को बराबर वातावरण मिले, क्योंकि समाज में हर कोई अपना टैलेंट दिखाए, ऐसा अवसर तो देना चाहिए ना, ऐसा अवसर देना चाहिए। तो लोक कल्याणकारी राज्य है वो हमेशा ये प्रयास करेगा कि उनके समाज में रहने वाले लोगों की सुरक्षा हो, समाज में किसी आधार पर भेदभाव, शोषण, गलतफहमी ना हो। इस आधार पर वह भेदभाव का निषेध करेगा, समाज में ये सुरक्षा का प्रयास करेगा और साथ ही साथ वे ये देखेगा कि समाज में भाईचारा हो, एक दूसरे का सहयोगात्मक व्यवहार हो, इस नीति को वो बढ़ावा देगा। स्वरूप जी कह रहे सर आप सेकंड ईयर की History Geography पढ़ाओगे क्या? Geography का तो मैं नहीं कह सकता, बट History आपके लिए क्लास अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है ना। Geography का क्योंकि एक साथ इतनी क्लासेस नहीं ले सकता मैं, सिर्फ शाम के टाइम फ्री होता हूँ और वो भी टाइम मैंने आपको दे दिया है, क्योंकि अगर आपको रियली अगर पता हो तो मैं ऑफलाइन क्लासेस लेता हूँ, देन वो टाइम फिर कम रह जाता है। प्रयास करूँगा बट श्योरिटी नहीं है, लेकिन History की क्लास आपके लिए अवेलेबल हो सकती है। आगे राज्य लोक कल्याणकारी की बात करती, अब आती है नेक्स्ट कि राज्य के कार्य क्षेत्र में वृद्धि। यानी देखो जरूरी जो इंपॉर्टेंट कार्य है इसी के बारे में आपको डिस्कस कर रहा हूं, तो ये चीज़ें आपको लिखना जरूरी है। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की भावना या राज्य के कार्य क्षेत्र में वृद्धि, राज्य के कार्य क्षेत्र में देखो एक चीज़ पता है, यस बिल्कुल वेलकम स्वरूप जी, एक चीज़ बताए कि राज्य अगर लोक हित में कार्य करेगा तो उसे ज़्यादा कार्य करने होंगे, तो ज़्यादा कार्य करने होंगे इसका मतलब वह व्यक्ति से भी ज़्यादा कार्य करेगा, क्योंकि उसे पता है कि मुझे ही काम करना होगा। तो इस अकॉर्डिंग एक राज्य अगर लोक कल्याणकारी राज्य है तो उसके कार्य क्षेत्र में वृद्धि हो जाएगी, उसके पास ज़्यादा फील्ड, ज़्यादा एरिया, ज़्यादा स्कोप होगा काम करने के लिए। तो ध्यान रखना लोक कल्याणकारी राज्य का लक्षण क्या होता है, राज्य के कार्य क्षेत्र में वृद्धि होती है, वह खुद ब खुद ऐसा माहौल बनाएगा कि उसके कार्य में वृद्धि होगी। नेक्स्ट बात करें लास्ट पांचवा पॉइंट, और इसी के साथ आज इस क्लास को यहीं पे खत्म करेंगे। सेकंड पार्ट नेक्स्ट, मतलब जब भी क्लास होगी उस समय आपको बता देंगे। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की भावना, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की भावना। बिल्कुल, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोक कल्याणकारी राज्य ये चाहेगा कि मैं मेरे राज्य मेरे राज्य में शांति बनाए के साथ साथ मैं विश्व के अन्य राज्यों के साथ, अन्य राज्य मतलब देशों के साथ शांति बनाए रखूं, ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहयोग की भावना हो। वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व मेरा परिवार है। इसी धारणा को ध्यान में रखते हुए लोक कल्याणकारी राज्य का एक लक्षण होता है कि वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक दूसरे देशों के मध्य सहयोग को बढ़ावा देगा, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देगा, क्योंकि कल्याणकारी राज्य का यही मकसद होता है कि सहयोग के साथ, समृद्धि के साथ सबका विकास हो। तो लोक कल्याणकारी राज्य है उसका ये मूलभूत लक्षण होता है कि वह आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और उनके कार्य क्षेत्र में ज़्यादा हद तक वो जहाँ तक कल्याण हो करे ऐसे कार्य को बढ़ावा देगा। तो आई थिंक आपको समझ में आ चुका होगा। आज की इस क्लास में मोस्ट ऑफ मैंने अर्थ और उसके लक्षण प्रकट किए। नेक्स्ट क्लास में हम लोक कल्याणकारी राज्य काम कौन कौन से करता है ताकि वो लोक कल्याणकारी कहलाए, तो ये पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास को इंपॉर्टेंट लगा तो शेयर कीजिएगा और जुड़िएगा नेक्स्ट लाइव अपडेट के लिए। Thank you so much and take care.